सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। हम लोग मार्सिलिया के बारे में अध्ययन कर रहे थे। इससे पहले मार्सिलिया के बीजाणु उद्भिद की जो संरचना होती है उसके बारे में हम अध्ययन कर चुके हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है रिप्रोडक्शन इन मार्सिलिया। मार्सिलिया में जनन है वो किस प्रकार से होता है। तो जैसा कि पहले वाले टेरिडोफाइटा में हम लोगों ने अध्ययन किया कि मुख्य रूप से दो प्रकार से जनन होगा, पहला वेजिटेटिव और दूसरा स्पोर बीजाणुओं द्वारा। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है <clears throat> वो मुख्य रूप से दो स्पीसीज का मैंने नाम लिख रखा है, मार्सिलिया माइन्यूटा और मार्सिलिया हिर्सुटा। इनके अंदर भूमिगत जो प्रकंद होता है, अंडरग्राउंड राइजोम जिसको बोलते हैं, उस पर ट्यूबर या जिसे हम कंद कहते हैं उस प्रकार की संरचनाएं विकसित होती है। भोजन भी इनके अंदर स्टोर रहता है और सामान्यतः इनका जो निर्माण होता है ट्यूबर का वो अनफेवरेबल कंडीशन यानी हम जिसे प्रतिकूल परिस्थितियां कहते हैं उनके अंदर होता है। और जैसे ही परिस्थितियां अनुकूल होती है तो उस समय ट्यूबर जर्मिनेट होकर अंकुरित होकर नया जो प्लांट है या नया राइजोम है उसका निर्माण कर लेगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण जनन है वो है स्पोर द्वारा। स्पोर में आपको ये ध्यान रखना है कि मार्सिलिया है एक हेटेरोस्पोरिक टेरिडोफाइटा है जिसे हम विषम बीजाणु टेरिडोफाइटा कहते हैं। इससे पहले जितने जो जीनस हम लोगों ने पढ़े हैं उसमें सिलेजिनेला एक ऐसा टेरिडोफाइटा था जो कि हेटेरोस्पोरिक था, बाकी लाइकोपोडियम और इक्विसिटम होमोस्पोरस टेरिडोफाइटा के एग्जाम्पल थे। इसमें थोड़ा सा ये आपको ध्यान रखना है कि जो भी माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर, जैसा कि आपको पता है कि विषम बीजाणु यानी बीजाणुओं का जो आकार होता है वो अलग-अलग होता है, तो जो दोनों प्रकार के जो बीजाणु होते हैं एक विशेष प्रकार की बीन शेप जिसे हम सेम के आकार की बीजाणु फलिका कहते हैं, स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर का निर्माण होता है और उस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पोरोकार्प। तो आगे हम डायग्राम में देखेंगे कि जो स्पोरोकार्प होता है वो किस प्रकार का होता है या किस प्रकार की उसकी संरचना होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी बता रखी है स्पोरोकार्प की, जिसे हम बीजाणु फलिका कहते हैं। तो सामान्यतः जो बीजाणु फलिका होती है वो सेम के आकार की होती है, बीन शेप्ड जैसा कि मैंने बताया। यंग स्टेज में जो बीजाणु फलिका होती है वो ग्रीन और सॉफ्ट होती है, जिसे हम हरी और कोमल कह सकते हैं। लेकिन जैसी परिपक्व हो जाएगी तो ये सॉलिड हो जाएगी और उसका कलर है, रंग है, वो भूरा हो जाएगा। सामान्यतः ये जो बीजाणु फलिता होती है, जो पीटियोल होते हैं उसके आधारीय भाग में वृंत द्वारा संलग्न रहती है। डायग्राम में हम इसे देखेंगे, लेकिन इनकी जो पोजीशन होती है वो स्पीसीज के हिसाब से अलग-अलग होती है। आगे हम अच्छी तरह से इसको समझेंगे कि किस स्पीसीज में जो स्पोरोकार्प है वो कहाँ पे अटैच होती है। बीजाणु फलिका जो होती है वो सामान्यतः वृंत और बॉडी में विभेदित होती है और उन दोनों का जो ज्वाइनिंग पार्ट होता है यानी वृंत और बॉडी का, उसे हम रेफी कहते हैं। और सामान्यतः जो उसकी बॉडी होती है उसके ऊपरी भाग में दो दांत जैसे या उभरे हुए, जिसको हम डेंटेड प्रोजेक्ट पार्ट कहते हैं, वो पाए जाते हैं, दांतुर प्रक्षेप जिसे कहते हैं, और उसे हम ट्यूबरकल के नाम से जानते हैं। तो देखते हैं आगे हम इसकी संरचना आपको किस प्रकार से दिखाई देती है। ये आप देख सकते हैं, ये विभिन्न मार्सिलिया की स्पीसीज है, अलग अलग मार्स मार्सिलिया पॉलीकार्पा है, क्वाड्रीफोलिया है, माइन्यूटा है। तो आप देख सकते हैं कि जैसे पहली स्पीसीज है तो पहली स्पीसीज के अंदर आपको दिखाई देगा कि बीजाणु फलिका के वृंत पर बीजाणु फलिका जो है एक रेखिक क्रम में लीनियर रूप से व्यवस्थित है। इसी प्रकार से दूसरी स्पीसीज में देखेंगे तो बीजाणु फलिकाएँ जो है उनके वृंत आपस में जुड़े हैं और फिर वो पीटियोल के साथ संलग्न है या अटैच है। तीसरी स्पीसीज में देखेंगे कि सभी बीजाणु फलिकाओं के जो वृंत है वो आधारीय भाग पर संलग्न हुए इस जगह। और डी जिसे हम सबसे लास्ट की जो स्पीसीज है <coughs> उसके अंदर आप देखेंगे कि बीजाणु फलिका केवल एक ही है उसकी संख्या, तो संख्या के अंदर भी विविधताएं आपको देखने को मिल सकती है। लगभग अपन ये कह सकते हैं कि दो से लेके ट्वेंटी तक स्पोरोकार्प आपको दिखाई दे सकती है। जैसे इसमें काफ़ी दिखाई दे रही है, इसमें आपको तीन ही दिखाई दे रही है, तो इनकी जो पोजीशन होती है वो अलग अलग होती है। अगर आप बीजाणु फलिका को एनलार्ज करके या बड़ा करके देखें तो जैसा कि मैंने पहले बताया इसमें दो भाग होते हैं, एक वृंत जिसकी मदद से ये पीटियोल से संलग्न रहती है और दूसरा जो पोर्शन है इसको हम लोग बोलते हैं बॉडी। तो वृंत और बॉडी जिस जगह मिलते हैं उसे रेफी के नाम से जानते हैं और बॉडी के ऊपरी भाग पर जैसा कि मैंने बताया कि दो डेंटेड प्रोजेक्टेड पार्ट होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्यूबरकल। तो ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये है बीजाणु फलिका की बाहरी संरचना। अब आज जो हम अध्ययन करेंगे मुख्य रूप से स्पोरोकार्प के बारे में या जिसे हम बीजाणु फलिका कहते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। बीजाणु फलिका का जो स्ट्रक्चर है, जो संरचना है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों के अंदर आ, आ, इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसको हम पांच भागों में विभेदित करेंगे। सबसे पहले बीजाणु फलिका जो होती है उसकी वॉल कैसी होती है, वॉल की संरचना का बारे में अध्ययन करेंगे। फिर हम लोग वेस्कुलर सिस्टम जो है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। एच एल एस जिसे हम हॉरिजॉन्टल लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन कहते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन जिसे हम कहते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। और वी एल एस किस प्रकार से हम ये सारे सेक्शन काटेंगे, जिसे हम अनुप्रस्थ काट भी कह सकते हैं, मतलब काट कह सकते हैं, किस प्रकार से उसका सेक्शन हम काटेंगे और किस प्रकार की संरचना है वो आपको दिखाई देगी। तो सबसे पहले थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना है कि इसको बीजाणु फलिका की जो भित्ति होती है वो जो भित्ति होती है मुख्य रूप से अपन ये कह सकते हैं कि एपिडर्मिस और हाइपोडर्मिस में विभेदित होती है, बाह्य और त्वचा और हाइपोडर्मिस अध त्वचा जिसे कहते हैं। बाह्य त्वचा के ऊपर क्यूटिकल भी देखने को मिलेगी आपको। इसके अंदर अगर हम माइक्रोस्कोपिक रूप से अध्ययन करें तो स्टोमेटा रंध्र पाए जाते हैं और हाइपोडर्मिस होती है वो खम्भ ऊतकों जैसे आपको निर्मित है वो दिखाई देगी। तो स्पोर स्पोरे स्पोरोकार्प की जो वॉल होती है उसकी संरचना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस डायग्राम में हमने जो दिखा रखा है वो ये है बीजाणु फलिका का संवहन तंत्र या जिसे हम वेस्कुलर सिस्टम कहते हैं।
तो आप ये देख सकते हैं कि बीजाणु फलिका के वृंत का जो संवहन पूल है, वेस्कुलरेशन, यहाँ आप देखेंगे वृंत, तो वेस्कुलर अंदर के जो वृंत का जो संवहन पूल है वो देखिए आप ये प्रवेश कर गया और प्रवेश करते हुए ये ऊपरी भाग तक पहुँचा है। तो इस जो बंडल को या हम पूल को अपन क्या कहेंगे, डोर्सल बंडल कहेंगे। वृंत से होता हुआ ये पूरे भाग के अंदर फैला हुआ है। इससे आप ये देखेंगे कि दो ब्रांचेज और निकल रही है, उन ब्रांचेज को हम लोग लेटरल बंडल के नाम से जानते हैं। और लेटरल बंडल आप देखें ये नीचे की तरफ जा रहे हैं इस तरह से, तो एक ही पोर्शन है, ये तो हो गया डोर्सल। डोर्सल से जो इस तरफ जो जा रही है सारे के सारे जो है उसको हम लेटरल बंडल कहते हैं। और जैसे इस मध्य भाग तक पहुंचते हैं तो लेटरल बंडल के अंदर आप देखेंगे कि इसमें ब्रांचेज डेवलप हो जाती है। और इसी सेंटर भाग पर प्लेसेंटा बंडल डेवलप होते हैं। कहने का मतलब कि प्लेसेंटा जो बंडल होते हैं वहाँ से <clears throat> ये रिसेप्टेकल में प्रवेश करेंगे प्लेसेंटा बंडल, और इस जगह बीजाणुधानियाँ हैं वो मुख्य रूप से लगी हुई रहेगी। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि किस कितने प्रकार के जो संवहन तंत्र जिसको हम बोलते हैं या संवहन स्ट्रैंड जो है वो पाए जाएंगे। तो डोर्सल, लेटरल और प्लेसेंटा बंडल, ये तीन नाम आपको ध्यान रखने हैं। अब जैसा कि मैंने पहले बताया कि तीन प्रकार के सेक्शन का हम लोग अध्ययन करेंगे। सबसे पहला हमने लिया है बीजाणु फलिका का अनुदैर्ध्य काट जिसे हम बोल सकते हैं, या हॉरिजॉन्टल लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन जिसे हम एच, एल और एस के नाम से जानते हैं। ये देखें किस प्रकार से आप इसको थोड़ा सा एनलार्ज करके मैं बताऊं किस प्रकार से आप इसको काट सकते हैं। अगर मान लो ये पोजीशन है बीजाणु फलिका की, और बीजाणु फलिका की पोजीशन में से इस सेक्शन को आपको दिखा रखा है। अगर इस सेक्शन को काटेंगे तो कौन-कौन से पार्ट आपको दिखाई देंगे। एक तो ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर जो स्टॉक है जिसको हम वृंत कहते हैं वो आपको इसमें दिखाई देगा। बीजाणु फलिका की जो भित्ति होती है, अगर भित्ति को देखेंगे तो ये वॉल है, ये आपको दिखाई देगी, ये काफ़ी मोटी होती है। जिलेटिनस रिंग जिसे हम जिलेटिनी वलय भी कहते हैं, दोनों तरफ दिखाई देगी, यहाँ भी दिखाई दे रही है, और अगर दूसरे पोजीशन में आए तो यहाँ, मतलब दोनों जगह आपको जिलेटिनस रिंग है वो दिखाई देगी। दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो काट है इसके अंदर माइक्रोस्पोरेंजियम और मेगा स्पोरेंजियम दोनों आपको दिखाई देंगे। ये आप देख सकते हैं मेगा माइक्रोस्पोरेंजियम और ये दिखाई दे सकती है मेगा स्पोरेंजियम, दोनों प्रकार की बीजाणुधानियाँ। और बीजाणुधानियाँ जो होती है, और इसको क्लियर करें तो बीजाणुधानियों के बाहर की तरफ जो है उसको हम लोग बोलते हैं सोरस। सोरस आपको दिखाई देगा और <coughs> सोरस के अंदर ही अपने ये कह सकते हैं कि बीजाणुधानियाँ हैं वो पाई जाती है। जो जितने भी <coughs> सॉरी जितने भी जो फर्न होते हैं उनके अंदर बीजाणुधानियाँ सोरस में व्यवस्थित होती हैं। ये हमने सामान्य लक्षणों में अध्ययन किया था। जो प्रत्येक सोरस होता है वो एक अन्य जो संरचना है जिसे हम इंडूसियम कहते हैं उसके द्वारा आपको दिखाई देगी। तो हम ये कह सकते हैं कि इसमें एक पात्र होता है जिस पर दो लघु बीजाणुधानियाँ और एक मेगा स्पोरेंजियम आपको दिखाई देगी। आप ये देख सकते हैं माइक्रो स्पोरेंजियम कितनी दिखाई दे रही है, दो दिखाई दे रही है, और मेगा स्पोरेंजियम कितनी दिखाई दे रही है, एक दिखाई दे रही है। तो ये जो हमने सबसे पहला जो देखा वो इसका एच एल एस था। दूसरा जो हम सेक्शन काट रहे हैं वो है वी टी एस। इसकी भी पोजीशन आप देख सकते हैं किस प्रकार से वी टी एस का सेक्शन होता है, जिसे हम वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन कहते हैं बीजाणु फलिका का। इसमें लगभग जो भित्ति होती है वो पहले वाला जो हमने सेक्शन देखा था उसी प्रकार से दिखाई देती है, लेकिन इसमें वृंत नहीं कटेगा। आप ये देख सकते हैं क्योंकि वृंत वाला पोर्शन है वो दूसरी जगह दिया है तो वृंत आपको दिखाई नहीं देगा। जिलेटिनस रिंग है वो आपको दोनों जगह आपको दिखाई देगी। और ये आपको ध्यान रखना है कि इसमें सोरस केवल दो ही आपको दिखाई देंगे। और जैसा कि पहले मैंने बता दिया था कि जो सोरस होता है वो इंडूसियम से आवरण आवृत होता है। आप देख सकते हैं सोरस की पोजीशन भी आपको इसमें दिखाई दे रही है। इंडूसियम जो है ये भी आप इसमें देख सकते हैं कि इस तरह से गिरा हुआ है। <clears throat> इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि एच एल एस में आपको सिर्फ जो बीजाणुधानियाँ वो एक साथ लगी थी, इसमें केवल एक ही प्रकार की बीजाणुधानियाँ दिखाई दे रही है। जैसे आप ये देख सकते हैं कि माइक्रोस्पोरेंजियम आपको अलग दिखाई दे रही है और मेगा स्पोरेंजियम है वो आपको अलग दिखाई दे रही है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है थ्योरी में। थ्योरी के अंदर ये पूछा जा सकता है कि मार्सिलिया का वी टी एस का या एच एल एस या जो तीसरा काट है वी एल एस उसका सेक्शन आप काटें या उसका डायग्राम बनाएं, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब ये जो <clears throat> तीसरे वाला जो सेक्शन है इसमें भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसकी पोजीशन है, लेकिन इसमें आपको जो मुख्य रूप से ये जो कहलाता है इसको हम बोलेंगे वी एल एस, बीजाणु फलिका का उदग्र जो काट है वो किस प्रकार का होता है। इसमें भी आप देखेंगे कि भित्ति है वो बिल्कुल पहले जो दोनों सेक्शन देखे उसी प्रकार की आपको दिखाई देती है। जिलेटिन जो रिंग है वो बीजाणुधानियों के चारों ओर एक संपूर्ण वलय के रूप में दिखाई देगी। आप ये देख सकते हैं कि जैसे ये जो है इसमें मेगा स्पोरेंजियम आपको दिखाई दे रही है और पहले वाला डायग्राम में माइक्रो स्पोरेंजियम दिखाई दे रही है। और जिलेटिनस रिंग आप देख सकते हैं कि पूर्ण वलय के रूप में आप ये देख सकते हैं ये बाहर की तरफ एक संपूर्ण वलय के रूप में इसमें आपको दिखाई देती है। सोरस जो होता है वो पंक्तियों में व्यवस्थित होता है या पंक्तियों के अंदर दिखाई देगा। आप ये देख सकते हैं कि सोरस किस प्रकार का दिखाई दे रहा है। ये देखें ये सोरस, ये अलग अलग आपको इसमें इसमें पंक्तियाँ सोरस की आपको दिखाई देगी और प्रत्येक सोरस में केवल एक ही प्रकार की बीजाणुधानियाँ होगी। कैसे होगी कि जैसे इस बी जो डायग्राम है, बी डायग्राम के अंदर सारे के सारे सोरस के अंदर मेगा स्पोरेंजियम है और जो ए डायग्राम है उसके अंदर सारी की सारी माइक्रो स्पोरेंजियम दिखाई देगी। तो एकमात्र ये ऐसा सेक्शन है, अगर आप इसका वी एल एस काटते हो, जिसे हम वर्टिकल लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन कहते हैं स्पोरोकार्प का, तो उसमें या तो आपको माइक्रोस्पोरेंजियम दिखाई देगी या मेगा स्पोरेंजियम दिखाई देगी। तो तीनों प्रकार के जो काट है, सेक्शन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसके डायग्राम भी आपको ध्यान रखने। तो आज हम लोगों ने केवल और केवल बीजाणु फलिका, जिसके अंदर बीजाणुधानियाँ व्यवस्थित होती है माइक्रोस्पोरेंजियम और मेगास्पोरेंजियम के रूप में, उसके बारे में अध्ययन किया। नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग ये अध्ययन करेंगे कि ये जो बीजाणु फलिका जो लगी रहती है, इसकी पोजीशन जो अलग अलग प्रकार की होती है, किस प्रकार से इसका विकास होता है, बीजाणुधानियाँ इसमें किस प्रकार से लगेगी और मेल और फीमेल गैमेट का जो निर्माण है वो किस प्रकार से होगा। धन्यवाद।